नारे वाजी और गामे की तस्वीरें महराष्ट ब्रिधान सबाकी है जहां गुरवार को शुरू हुए सीद कालिन सत्र के पहले ही दिन किसानों के मुद्दे पर जम कर हंगामा हुआ विपक्षी सदस्यों ने किसानों के मुद्दे पर जम कर सरकार को घेरा और नारे वाजी की दरसल नागपुर में गुरुबार को महराष्ट विदानसवा के शीत कालिन सत्र की शुरुवात हुई सत्र के शुरू होने से ठीक पहले विदानसवा में विपक्ष के नेताओं ने किसानों समेट कई मुद्दों पर प्रदर्शन करते हुए नारिवाजी की कई नेता फलों सब्जियों की माला पहने हुए नजर आये तो महीं कईयों ने बेनर लेकर भी प्रदर्शन किया महीं मुख्यमंत्र एक नाश्षिंदे और उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फरनवीज ने विपक्ष के आरोपों को निराधार बताया बिदान सबा के अंदर भी सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच किसानों के मुद्दे को लेकर जम कर बहस हुई बताने के महराष्ट बिदान सबा के शितकालिन सत्र के पहले दिन विपक्ष ने क्रशी, कर्ज, माफी, धान की फसल पर बोनस और कपास और सोयावीन के लिए अधिक नियुनतम समर्तन मूल की मांग करते हुए बिदान भवन में प्रदर्सन किया शिवसेना, UBT, राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी, शरद गुट और कॉंग्रेस समेत महाविकाज गारी के नेताओं ने प्रदर्सन में भाग लिया M.B.A. निर्ताओं ने कहा कि बिर्मोशम, बारिश और ओला वरिष्टी के कारण किसानों पर गंबीर असर पड़ा है उन्हें तत्काल आर्थिक मदद दी जाए इसे पहले विपक्ष ने सरकार की होड़ से सत्र की शुरुआत पर रखी गई चाय पार्टी का भी वॉयकॉट किया था बताने कि महराष्ट विदान सभा का सीच कालिन सत्र 20 दिसम्बर तक चलेगा इस दौरान किसानों समेत अन्य मुद्दों पर विपक्ष सरकार को घेरने की कोशिश करेगा तो मैं सरकार की होड़ से भी विवक्ष के सवालों का जवाब देने की तैयारी कर ली गई है अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले और नोटिफिकेशन पाने के ले बेल आइकन भी तबा दे किसान तक खाना है तो उगाना है